जिनमस्कार दोस्तों आप देख रहे हो हमारे खेट में एक कैसे घूमते होगे क्या खाते होगे पूरे दिन ऐसे घूम घूम के पूरा खेट में जो खेड़ुत ने राद दिवस मेहनत करके कुद पदन लेने के लिए पूरी आसा पे पानी फेरने वाला ये लोग है देखी की पूरी दिन इसे कूटते हैं फिर खेट में खाना का लिते कैसे मेनत कर रहा है आफ देख रहे हो एक सिंग वालिव बलत की कैसे मेहनत करके वह अपना घुजरान चाला रहे है फिर भी पूरा नंश्ट हो जा रहा है एक तरफ एक व्यूम असमी बारिस हो रही है उसकी गहां सखा रही है उसको भी बुरा नुक्सान हुआ है कवमस्मी बारिश की बज़े से और फूर गवर्मेंट भी हमारी कोशिस कर रही है पूर सर्वे कर रही है और आप देख सो कपास लेने के बाद जो उसका बसता है उसको कैसे एकठा करके ले जा सकते हैं और वो साहिए द ने बन गए आप देख सकते हो वीडियो में पूरा मैं आपको वह एक सीन बताव दिखो पूरा भूख है मतलब कुछ खाया नहीं सुबह से आप देख सकते हो कुछ बारिश की बदर जिखा नहीं सकते पुरा देख से आप वीडियो में वार्त देखिए हमारे जो बलद ही कम से कम रात को इबुखे और एक तरफ एदेखी है इस तरफ आप वीडियो में देख सुकते हैं और अशे निलगाए के थे और हमारे गवाव में से रोज के थे और एक इसी जै जो पूरे रात गूम के जो खेत में पागल कर रखा हूँ पसुग के लर रखा वो पुरा नश् पूरे से कुम्राइब इसल सांड की तरह देख लो और एक हमारे खेत में बचा है जो को पुरी बारिस के वज़े से थोड़ा निला हो गया वो देखने में सा लग रहा लेकिन पुरे खेत पुरा सुका है कुछ पी नहीं बचा है कि लाइक बात करो में की पूरे पानी पीने क के लिए एक बूंध भी नहीं मुलती है साथ जीवन हो गया है पुरे गुजरात में देख सकते हैं पुरा मलब जो राद दिवेस मेहनत करके पुरा पाक भी जोया था वो फिन नस्ट हो गया एक तरह मां उठा को में बारिस तेर सारा पावन और पानी को में बोर में सब खत बात नहीं आ रहा है अब देख सकते हो सिर्फ एक लेमन ट्री भचा है जो कुए के नजदिक है इसलिए हरावरा है आप देख सकते हो फिर वो भी सुखजाता बारिस ने होती था और ये देखिए अब राद्दिवस में इनत करके फिर कर जा रहे है पुरे पसुख के साथ अस्तु नमस्कार